Hello everyone, welcome to HVS Studies. तो दोस्तों आज रहेगी 16 जून और 16 जून को जो आपकी तीनों शिफ्ट होने वाली हैं उनके लिए most expected most repeated questions को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे। आपकी ऑलरेडी तीन दिन की शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन अभी तक आपके एग्जाम्स में देखने को मिले हैं, उसी टाइप के क्वेश्चंस आज हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। पीडीएफ पाने के लिए एनालिसिस की पीडीएफ भी मिलेगी आपको, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की पीडीएफ भी मिलेगी। तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे आपको फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती हैं। बाकी जो अपडेट्स रहेंगे वो भी आपको सेम टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। हमारे जो कल की हमने एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की वीडियो डाली थी उससे काफ़ी क्वेश्चंस आपके जो शिफ्ट थी एनालिसिस जो रहेगी उसमें देखने को मिले हैं। तो इसलिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की वीडियोस को आप पूरा फॉलो करें, एग्जाम में क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बन रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, what is the rural population of India according to census 2011। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की ग्रामीण जनसंख्या कितनी है? तो वो है 68.8%। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर यहीं पे आपसे अर्बन पॉपुलेशन पूछ ली जाती तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता। दोनों मिला के टोटल 100% हो जाएंगी, तो उससे भी आप इजीली, अगर आपको एक भी पता है तो आप इजीली दूसरे को करेक्ट कर सकते हैं। अब सेंसस की यहाँ पे बात करी गई है, तो सेंसस का क्वेश्चन हमने क्यों डाला है? अगर हम पीछे तीन शिफ्ट की बात करें, आपसे तीन दिन की बात करें, तीनों दिन की टोटल नौ शिफ्ट रहेंगी आपकी, नौ की नौ शिफ्ट में आपसे सेंसस से क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपके एग्जाम्स के लिए। कुछ सेंसस का रिवीजन भी करेंगे, साथ में सेंसस की वीडियो मिलेगी आपको अपने हमारे चैनल पे। अगर आपको सेपरेट टॉपिक की किसी भी टॉपिक की वीडियो देखनी हो तो ऑल स्टैटिक जीके टॉपिक के नाम से एक Playlist है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे आपको सारे टॉपिक्स की सेपरेट वीडियो मिल जाएगी। अब अगर आपसे पूछा जाए कि सेकंड पॉपुलेटेड स्टेट कौन सी है इंडिया की हाईएस्ट में, तो वो आपकी महाराष्ट्र रहेगी। सेकंड लोएस्ट पॉपुलेटेड, सबसे दूसरे नंबर पे सबसे कम जनसंख्या वाली रहेगी मिजोरम। हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी किसकी है, तो वो बिहार की रहेगी और लोएस्ट रहेगी अरुणाचल प्रदेश की। अगर सेकंड नंबर पे पूछी जाए आपसे सेकंड हाईएस्ट डेंसिटी किसकी है पॉपुलेशन डेंसिटी, तो वो वेस्ट बंगाल की है और सेकंड लोएस्ट रहेगी मिजोरम स्टेट की। Highest literacy rate Kerala state का और लोएस्ट लिटरेसी रेट है बिहार स्टेट का। सेकंड हाईएस्ट लिटरेसी रेट है मिजोरम का और सेकंड लोएस्ट रहेगा आपका अरुणाचल प्रदेश स्टेट का। अब अगर आपसे पूछा जाए कि हाईएस्ट सेक्स रेशियो कौन सी स्टेट का है, तो वो केरला का है और लोएस्ट सेक्स रेशियो रहेगा हरियाणा स्टेट का। हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाली यूनियन टेरिटरी है पुडुचेरी और लोएस्ट सेक्स रेशियो वाली यूनियन टेरिटरी है दमन दीव।
टोटल पर्सन लिटरेसी रेट अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो seventeen four, seventy four point four percent, zero four percent रहेगा इंडिया का। मेल लिटरेसी रेट आपसे फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया 82.14% और फीमेल है 65.46%। तो दोनों क्वेश्चन आपसे फर्स्ट डे की शिफ्ट में पूछे गए थे। इंडिया की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कितना है तो वो 17.7% का है। हाईएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है मेघालय का और लोएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट अगर आपसे पूछा जाए तो वो नागालैंड का रहेगा और ये नेगेटिव रहेगा। नागालैंड का जो ग्रोथ रेट है वो आपका नेगेटिव देखने को मिला है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा Padma Subrahmanyam is related to which dance form. तो पद्मा सुब्रमण्यम का संबंध किस नृत्य शैली से है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर भरतनाट्यम हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो टॉपिक है हमारा dancers related to dance form, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है। कल की तीनों शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे गए हैं, किसी किसी शिफ्ट में आपके दो क्वेश्चन भी देखने को मिले हैं। 100 क्वेश्चन की एक सेपरेट वीडियो है डांसर्स की, उस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें। अगर रिवीजन की बात करें, रुक्मिणी देवी अरुंदले हैं भरतनाट्यम से रिलेटेड, पंडित बिरजू महाराज हैं कथक से, केलुचरण महापात्रा ओडिसी से, गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी से, वेम्पति चिन्ना सत्यम कुचिपुड़ी से, पद्मा सुब्रमण्यम भरतनाट्यम से, मृणालिनी साराभाई कथकली और भरतनाट्यम से, शोभना नारायण कथक से, सोनल मानसिंह भरतनाट्यम और ओडिसी से, श्रीमंता शंकर देव सत्रिया से, के के अम्मा और कनकरिले मोहिनीअट्टम से, राजा रेड्डी और राधा रेड्डी कुचिपुड़ी से, माधवी मुदगल ओडिसी से और गोपी कृष्णन संबंधित हैं आपकी कथकली से। बाकी सेपरेट वीडियो में पूरा टॉपिक आपका कंप्लीट कवर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा Wings of Fire is the autobiography of. तो विंग्स ऑफ फायर किसकी आत्मकथा है? कल की शिफ्ट में दो क्वेश्चन आपसे ऑटोबायोग्राफी के पूछे गए हैं। तो एक तो आपसे पीटी उषा का पूछा गया था, गोल्डन गर्ल करके रहेगा, एक तो वो पूछा गया था आपसे आज कल की शिफ्ट में जो एक पूछा गया है, और एक मिथाली राज रहेंगी जो क्रिकेटर हैं, उनकी ऑटोबायोग्राफी पूछी गई थी। तो यहाँ पे आज की शिफ्ट के लिए भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो विंग्स ऑफ फायर किसकी है? एपीजे अब्दुल कलाम की। अगर कुछ रिवीजन करें तो टेस्ट ऑफ माई लाइफ रहेगी युवराज सिंह की, एन ऑटोबायोग्राफी है जवाहरलाल नेहरू की, Wings of Fire APJ Abdul Kalam की, एस अगेंस्ट ऑड्स सानिया मिर्जा की, Playing It My Way Sachin Tendulkar की, a shot at history Abhinav Bindra की, the race of my life Milkha Singh की, सिक्स मशीन क्रिस गेल की, कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स शोएब अख्तर की, 281 एंड बियॉन्ड वीवीएस लक्ष्मण की, अनफिनिश्ड अ मेमोर प्रियंका चोपड़ा की, a long walk to freedom Nelson Mandela की, dreams from my father Barack Obama की, freedom in exile Dalai Lama की और truth love and a little malice रहेगी आपकी खुशवंत सिंह की ऑटोबायोग्राफी। बाकी अगर हम आपको सिर्फ इसलिए बताते हैं कि सेपरेट वीडियो को आप देख लें क्योंकि यहाँ पे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में हम सारे क्वेश्चंस को कवर नहीं कर सकते। 100 क्वेश्चन की ऑटोबायोग्राफी की भी आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे मिलेगी, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं।
अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि सिर्फ 79 रुपीज़ में आपको एक ई बुक प्रोवाइड कराई जा रही है। इसमें टोटल आपको 19 टॉपिक्स मिल रहे हैं, कुछ हमारे STATIC GK के टॉपिक्स हैं और कुछ करंट अफेयर 2022 के टॉपिक्स हैं। ये सब आपके वही टॉपिक्स हैं जिनसे एग्जाम्स में बार बार क्वेश्चंस आपके रिपीट होते हैं और एसएससी के तो ये आपके फेवरेट टॉपिक्स हैं। ये ई बुक आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर हमको डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, who among the following is the founder of Arya Samaj. निम्नलिखित में से कौन आर्य समाज के संस्थापक हैं? कल की तीनों शिफ्ट में फॉर्मेशन फाउंडेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है और ये टॉपिक आपके फर्स्ट फेज में बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ था, अभी भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसमें दयानंद सरस्वती इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें कुछ फॉर्मेशंस की, तो पिछली शिफ्ट में जो आपकी कल की थर्ड शिफ्ट हुई है उसमें रामकृष्ण मिशन पूछा गया था। एक बार आपसे आर्य समाज ऑलरेडी पूछा जा चुका है, तो ये क्वेश्चन आपके रिपीटेड क्वेश्चन है। ब्रह्मो समाज को राजा राममोहन रॉय ने फाउंड किया था, प्रार्थना समाज को फॉर्म किया था आत्माराम पांडुरंग ने, सत्य शोधक समाज को ज्योतिबा फुले ने, अलीगढ़ मूवमेंट को सैयद अली अहमद खान के द्वारा, आत्मीय सभा को राजा राममोहन रॉय ने, तत्वबोधिनी सभा को देवेंद्र नाथ टैगोर ने, सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी को गोपाल कृष्ण गोखले ने, हिंदू महासभा को मदन मोहन मालवीय ने और अनुशीलन समिति को सतीश चंद्र बसु के द्वारा और जुगंतर को बरिंद्र कुमार घोष के द्वारा फॉर्म किया गया था। ये जो टॉपिक है हमारा, इसकी सेपरेट वीडियो मिलेगी आपको formation related to freedom fighters के ही नाम से, सेम नेम से आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कराई गई है। फिर अगला क्वेश्चन है, what is the total number of players in a football team. एक फुटबॉल की टीम में खिलाड़ियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो 11 इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। काफी चांसेस रहेंगे कि ये जो टॉपिक है, जो स्पोर्ट्स में प्लेयर्स होते हैं, ये आपको एग्जाम्स में देखने को मिल जाए। अगर तीन मेन स्पोर्ट्स की बात करी जाए हमारी, एक रहेगा क्रिकेट, एक रहेगा हॉकी और एक रहेगा फुटबॉल। जो तीन इंडिया के सबसे फेमस स्पोर्ट्स हैं उनमें तीनों में एक टीम में आपके 11-11 प्लेयर्स होते हैं। इस चीज़ को तो आप इजीली याद रख सकते हैं। बाकी अगर बात करी जाए आपसे बास्केटबॉल की, तो बास्केटबॉल में 5 प्लेयर्स होते हैं, वॉलीबॉल में 6 प्लेयर्स होते हैं, बेसबॉल में 9 प्लेयर्स होते हैं। फिर बढ़ते हैं पोलो की तरफ, पोलो में 4 प्लेयर्स, वाटर पोलो में 7 प्लेयर्स, कबड्डी में 7 प्लेयर्स होते हैं, खो खो में होते हैं 9 प्लेयर्स और रग्बी में आपके होते हैं 15 प्लेयर्स। तो ये प्लेयर्स रहेंगे आपके सिंगल टीम में। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि scheme was launched by which ministry. तो प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि योजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी? तो ये करी गई थी आपकी start ministry of health and family welfare के द्वारा।
अब स्कीम्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रही हैं, कल की, परसों की और उससे पहले की, तीनों डेज की शिफ्ट में स्कीम से क्वेश्चन जरूर पूछा गया है। और अगर यहाँ पे हम बात करें स्टेट स्कीम्स की, तो स्टेट स्कीम्स की सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी, फुल डिटेल में क्वेश्चंस कवर कराए गए हैं, उनको आप देख सकते हैं। अगर हम मिनिस्ट्री वाली स्कीम्स की बात करें जो मिनिस्ट्रीज के द्वारा लॉन्च करी गई हैं, मिनिस्ट्री से रिलेटेड हैं, तो उनको देख लेते हैं। तो आयुष्मान भारत, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, हेल्थ और फैमिली मिनिस्ट्री की ही एक और आपकी स्कीम रहेगी। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, ये भी किसकी रहेगी आपकी, हेल्थ और फैमिली वेलफेयर की ही रहेगी। तो तीनों जो हमने कवर करी हैं अभी, ये तीनों आपकी हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के द्वारा ही आपकी लॉन्च करी गई हैं। फिर आती है आपकी स्टार्स प्रोजेक्ट। स्टार प्रोजेक्ट को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने लॉन्च किया था। स्वच्छ विद्यालय अभियान मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से रिलेटेड रहेगा। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना women and child development ministry से रिलेटेड है। Poshan Abhiyan women and child development ministry से रिलेटेड रहेगा। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है ministry of skill development and entrepreneurship से related. PM Svanidhi scheme ministry of housing and urban affairs से रिलेटेड है। सरल जीवन बीमा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से related. Prarambh ministry of commerce and industry से related. Samarth scheme ministry of textile से रिलेटेड आपकी हो जाएगी। तो ये हमारी कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं जो कि आपकी मिनिस्ट्रीज के द्वारा लॉन्च करी गई हैं या फिर मिनिस्ट्रीज से रिलेटेड हो जाएंगी। बाकी जो स्टेट्स की स्कीम है उनको आप जरूर देख लें, क्योंकि परसों की शिफ्ट में तीन क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। एक एक शिफ्ट में तो आपके दो तीन क्वेश्चन भी लगातार पूछे गए थे स्कीम से रिलेटेड, स्टेट स्कीम्स की। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, Sunil Chhetri is associated with which sports. Sunil Chhetri का संबंध किस खेल से है? तो ये आपके फुटबॉल से रिलेटेड हो जाएंगे। स्पोर्ट पर्सन एसोसिएटेड विद, ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट रहा है आपके एग्जाम्स के लिए। अभी की अगर हम तीन दिन की शिफ्ट की ही बात करें तो वहां पे क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो स्पोर्ट्स रिलेटेड पर्सन्स की बात करते हैं। सानिया मिर्जा हैं लॉन टेनिस से, मिल्खा सिंह रेसिंग से, सुनील छेत्री फुटबॉल से, पीटी उषा रेसिंग से, पीवी सिंधु बैडमिंटन से, मेजर ध्यानचंद हॉकी से, अभिनव बिंद्रा शूटिंग से, साइना नेहवाल बैडमिंटन से, मैरी कॉम बॉक्सिंग से, नीरज चोपड़ा जेवलिन थ्रो से, मीराबाई चनू वेटलिफ्टिंग से, सुशील कुमार रेसलिंग से, पंकज अडवाणी बिलियर्ड से, विनेश फोगाट रेसलिंग से। पंकज अडवाणी कल की थर्ड शिफ्ट में आपसे पूछे भी गए थे। सेपरेट वीडियो भी इस टॉपिक की आपको मिल जाएगी चैनल पे। Which Governor General of India abolished Sati system in 1829 by declaring it an offence? तो भारत के किस गवर्नर जनरल ने 1829 में सती प्रथा को अपराध घोषित कर समाप्त कर दिया था? ये क्वेश्चन अभी तक आपका नहीं पूछा गया है, जो हमारे गवर्नर जनरल हैं उनसे रिलेटेड नहीं पूछे गए क्वेश्चन, लेकिन फर्स्ट फेज में बहुत ज्यादा रिपीट हुए थे, तो ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है, आपको एग्जाम्स में देखने को मिल जाए। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती सिस्टम को एंड किया गया था 1829 में।
अगर गवर्नर जनरल की बात करी जाए तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल को 1784 में स्टैब्लिश किया गया था वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा। परमानेंट सेटलमेंट को बंगाल में इंट्रोड्यूस किया गया 1793 में लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम पे। फोर्ट विलियम कॉलेज को स्टैब्लिश किया गया 1800 में लॉर्ड वेलेस्ले के टाइम पे। एनेक्सेशन ऑफ अवध हुआ 1856 में लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे। डॉक्टराइन ऑफ लैप्स को इंट्रोड्यूस किया गया 1856 में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लॉन्च किया गया 1878 में लॉर्ड लिट्टो के टाइम पे। पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था 1905 में लॉर्ड कुर्जोन के टाइम पे। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट को लाया गया था 1909 में, लॉन्च किया गया लॉर्ड मिंटो के टाइम पे। और आपका मॉन्टागू कैम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट रहेगा 1919 का, इसको भी लॉर्ड कैम्सफोर्ड के टाइम पे लॉन्च किया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का लॉन्च किया गया लॉर्ड वेलिंगटन के टाइम पे। इंडियन मेडिकल सर्विसेज को स्टैब्लिश किया गया 1856 में, किसके टाइम पे? लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा को स्टैब्लिश किया गया 1857 में लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे। तो ये सब हमारे गवर्नर जनरल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, which Chola ruler was popularly called victor of the Ganga? तो किस चोला शासक को लोकप्रिय रूप से गंगा का विजेता कहा जाता है? तो ये रहेंगे आपके राजेंद्र चोला फर्स्ट। अब यहाँ पे अगर बाकी रूलर्स की हम बात करें तो उनको एक बार कवर कर लेते हैं। तो सम्राट अशोक को देवनाम पिया पियादर्शी के नाम से जाना जाता था। शिवाजी को जनता राज, राणा प्रताप को महाराणा प्रताप जो रहेंगे इनको मेवाड़ का शेर, रानी लक्ष्मीबाई को झांसी की रानी, समुद्रगुप्त को कविराज, टीपू सुल्तान को टाइगर ऑफ मैसूर, पृथ्वीराज चौहान को राय पिथौरा, औरंगजेब को आलमगीर, बालाजी बाजीराव को नाना साहिब, कृष्ण देव राय को आंध्र भोज, विक्रमादित्य को दी सन ऑफ वेलोर, राजा राज चोला को राजा राज दी ग्रेट। तो ये कुछ निकनेम्स हो जाएंगे हमारे कुछ फेमस रूलर्स के। अब यहाँ पे एक हमारा क्विज का क्वेश्चन रहेगा जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो हमारा क्वेश्चन है, Padma Subrahmanyam is related to which dance form? तो पद्मा सुब्रमण्यम का संबंध किस नृत्य शैली से है? अभी हमने इस क्वेश्चन को कवर किया था, आप सबको ध्यान होगा। अगर आपको नहीं पता तो वीडियो को स्टार्टिंग से दोबारा देख सकते हैं, आपको क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। ई बुक बाय करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। अगर आपको Playlist देखनी हो, दो Playlist है हमारी, एक में टॉपिक की वीडियोस रहेंगी ऑल STATIC GK topic की, और एक हमारी Playlist है एक्सपेक्टेड और एनालिसिस की, जिसमें आपके SSC MTS के सारे जो वीडियोस बनाई गई हैं वो सब एक ही जगह आपको प्रोवाइड कराई गई हैं। दोनों Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके दोनों Playlist को देख सकते हैं और 90% क्वेश्चंस आपको वहीं से, टॉपिक जो है वही रहेंगे, क्वेश्चंस आपके थोड़े बहुत घुमा फिरा के पूछे जा रहे हैं, तो काफ़ी क्वेश्चंस है जो कि आपको वहां से दोनों Playlist से देखने को मिल रहे हैं, तो आप उनको ज़रूर चेकआउट कर लें जिनका भी एग्जाम रह रहा है। बाकी जो सीजीएल का एग्जाम आपका नेक्स्ट मंथ रहेगा उसकी भी हम फुल डिटेल में आपको प्रिपरेशन कराएंगे। 20 को आपका लास्ट एग्जाम रहेगा mts का, अगले दिन से एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट हो जाएगी चैनल पे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।
आगे आने वाले आपके सीजीएल के एग्जाम के लिए, सीएचएसएल के एग्जाम के लिए, फिर आपका mts का 2023 वाला एग्जाम होगा उसके लिए भी, जीडी का एग्जाम होगा, आपका फेज एक्स का एग्जाम होगा, सब एग्जाम्स की आपको तैयारी कराई जाएगी हमारे चैनल पे। ये ये जो चैनल है हमारा HVS Studies 2.0, ये इसलिए आपका तैयार किया गया है कि यहाँ पे आपको एग्जाम्स की फोकस पे बेस करके तैयारी सारी कराई जाएगी। और जो हमारा मेन चैनल है HVS Studies, वहाँ पे आपको टॉपिक की वीडियोस मिलेंगी और डेली करंट अफेयर की वीडियोस मिलेंगी। तो आप दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करके रखें। धन्यवाद।